Hi guys, namaste, welcome and welcome back to Tarot by TJ. So आज की जो हमारी रीडिंग है ये करंट एनर्जी के ऊपर होने वाली है। This is a fresh update. आपके जो भी पर्सन है जिनके बारे में भी आप जानना चाहते हो उनके चेहरे को आपको विजुअलाइज करना है और उनके नेम को तीन बार आपको आपके मन में दोहराना है। This is a timeless reading. We are going to check the energy of this person, but सबसे पहले हम ये देखने वाले हैं कि जिस इंसान के बारे में आप सोच रहे हैं उनके और आपके जो रिलेशनशिप है, जो रिश्ता है, इसकी कंबाइंड एनर्जी इस समय पर क्या है, क्या एनर्जी है मैस्कुलाइन की और क्या एनर्जी है फेमिनाइन की। ओके, सो सबसे पहला कार्ड हमारे पास में निकल के आया है number 11, detach. Then we have number 4, open up. And यहां से पहला कार्ड हमारे पास में है strengthening bonds, number 1। Then you have sacral chakra, number 2, and we have number 3, share the love. Overall energy of this connection is clarity of belief, number 1, energy of manifestation. Okay, so सबसे पहली चीज जो यहाँ पे बहुत क्लियरली दिखाई दे रही है आप लोगों के कनेक्शन में इस समय पर फेमिनाइन एनर्जी जो है वो मुझे बढ़ी हुई दिख रही है, which means के इस समय पर आप दोनों ही काफी ज्यादा इमोशनल होकर के चल रहे हो अपने रिलेशनशिप में, अपने कनेक्शन में। मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ कि जो इंसान आप दोनों में से फेमिनाइन एनर्जी में है, यानी कि आप दोनों में से वो पर्सन जो यूजुअली ज्यादा इमोशनल है, ओके, नॉर्मली ज्यादा इमोशनल होकर के चलते हैं, उनके सेक्रल चक्रा में कुछ ब्लॉकेजेस हैं जिसका असर, जिसका इम्पैक्ट इस कनेक्शन के ऊपर डायरेक्टली पड़ रहा है। अनदर थिंग, इस समय पर मैं ये देख रही हूँ कि आप दोनों का जो हार्ट चक्रा है वो ओपन अप हो रहा है with the share the love card. Also यहाँ पर जितने लोग इस समय पर ये रीडिंग देख रहे हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, उनमें से 90% लोग अपने सोलमेट के बारे में इस समय पर सोच रहे हैं, यानी कि ये जो सामने वाला इंसान है ये आपका सोलमेट हो सकता है। यहाँ पर एक चीज मुझे और दिखाई दे रही है with the detach card and open up card, शायद इस समय पर कोई ऐसी सिचुएशन आप लोगों के रिश्ते में चल रही है जिसमें कि आपको थोड़ा सा डिटैच होने की जरूरत है, या आपके पार्टनर जो है, ये स्पेसिफिक पर्सन जो है वो डिटैच्ड फील कर रहे हैं in order to understand things better, in order to understand your relationship better. ये पर्सन जो है इन्होंने कुछ कदम शायद पीछे लिए हैं, ओके, या इस इंसान ने कुछ बैक ऑफ किया है किसी चीज से, किसी डिसीजन से, किसी सिचुएशन में। और यहाँ पे कई लोग जो हैं वो शायद नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में भी हो सकते हैं, but still whatever is going on, I feel आप लोगों का जो ये रिश्ता है, आप लोगों का जो कनेक्शन है, ये आने वाले टाइम में और ज्यादा स्ट्रांग होने वाला है with the strengthening bond card. Okay, यहाँ पर एक मैसेज उन लोगों के लिए भी आ रहा है जो लोग नो कांटेक्ट सिचुएशन में है, जिनका बिल्कुल भी टच में नहीं है अपने स्पेसिफिक पार्टनर से, एंड आपको ऐसा फील हो रहा है कि ये कनेक्शन यहीं पर ही ओवर हो गया है, या आप लोगों को ऐसा लग रहा है बहुत ऑन एंड ऑफ सिचुएशन अगर चल रही है तो ये जर्नी आप लोगों की आगे बढ़ने वाली है। Things are going to continue. मुझे रिकंसिलिएशन की एनर्जी भी दिखाई दे रही है with the open up card. यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि आप लोगों के बीच में आने वाले टाइम में कुछ ऐसी कन्वर्सेशन, कुछ ऐसी बातचीत एक दूसरे के साथ में होने वाली है जिसमें आप लोग खुल करके अपने इमोशंस, अपने डिजायर्स, अपने ड्रीम्स जो है एक दूसरे के साथ में शेयर कर पाओगे, अपनी प्रॉब्लम्स शेयर कर पाओगे। ओके, सो ओपनिंग अप की एनर्जी भी आ रही है। एंड मोस्टली ये जो कार्ड है, ये जो एनर्जी है, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके स्पेसिफिक पर्सन की तरफ से है, आपके पार्टनर की तरफ से है। They are going to open up to you. And यहाँ पर मैं ये भी देख रही हूँ कि अगर आप लोगों का किसी चीज को लेकर के आर्ग्यूमेंट हुआ है या किसी बात को लेकर के आपके पार्टनर जो है वो बहुत ज्यादा नाराज रहते हैं या किसी चीज ने उनको अगर हर्ट किया है, तो I feel उस एक पर्टिकुलर चीज को अपने माइंड से वो रिमूव करने वाले हैं। They are going to detach from the negativity also. Okay, ऐसा जरूरी नहीं है कि ये पर्सन आपसे ही डिटैच होने वाले हैं या अपने इमोशंस को आपके टुवर्ड्स खत्म करने के बारे में सोच रहे हैं, ये मीनिंग नहीं है। यहाँ पर ये पॉजिटिव मैसेज निकल के आया है that this person is trying to let go of the negative thoughts और negative emotions for you. And same जो गाइडेंस है वो आपके लिए भी है। आपको भी अपने मन से जो भी नेगेटिव थॉट्स और इमोशंस हैं इस पर्सन के टुवर्ड्स, अगर आप इनके साथ में रिश्ता मजबूत करना चाहते हो तो ये सारी नेगेटिविटी को आपको भी अपने माइंड से निकालना पड़ेगा, भले ही वो डाउट के फॉर्म में हो, भले ही वो आपका एंगर हो, whatever it is. Okay, um, yes, and not to forget bottom of the deck जो आपका कार्ड निकल के आया था, that was clarity of belief. So आप लोग अगर कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो इस रिलेशनशिप में तो वो भी बहुत जल्दी पूरा होने वाला है। स्पेशली जो इंसान मैस्कुलाइन एनर्जी में है इस समय पर, यानी कि आप दोनों में से वो पर्सन जो ज्यादा अपने माइंड का इस्तेमाल करते हैं या अपने लॉजिकल ब्रेन का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, वो इस समय पर जो कुछ भी सोच रहे हैं वो बहुत जल्दी मैनिफेस्ट हो रहा है। Okay, so let's take some more clarity. What is this person thinking about you, जिनके बारे में आप सोच रहे हैं इस समय पर, ये इंसान आपके बारे में क्या सोच रहे हैं? Let's see. Okay, first card we have Nine of Cups, then we have the Wheel, Eight of Wands, Novice of Swords and Initiate of Swords. Bottom of the deck we have the Hanged Man. So राशियां जो यहाँ पे हैं, we have Cancer, Scorpio, Pisces राशि। Uh, we also have Scorpio is very strong, Sagittarius is also very strong, Aries and Leo भी राशि हो सकती है आपकी और सामने वाले पर्सन की, और काफी सारे लोगों की राशि जो है वो, uh, Gemini, Libra and Aquarius भी हो सकते हैं with the swords energy, with the air sign. Okay, so what is this person feeling about you? पहली चीज तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अपने इमोशंस को बहुत डीपली एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हैं या अपने इमोशंस को ये ऑब्जर्व कर रहे हैं कि एक्चुअल में ये आपके लिए क्या फील करते हैं, ठीक है। एंड जब भी ये पर्सन आपके बारे में सोचते हैं या रिसेंटली जब भी इन्होंने आपके बारे में सोचा है तो एक खुशी की लहर जो है वो इनके मन में दौड़ गई है and they have felt very happy thinking about you. I can also see here with the wheel card कि आप लोगों के फ्यूचर को लेकर के ये पर्सन कुछ प्लानिंग कर रहे हैं। ऑल्सो एट ऑफ वॉन्ड्स में भी यही सेम एनर्जी हमको दिखाई दे रही है। मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि अपने करियर के बारे में भी ये सोच रहे हैं या कहीं ना कहीं अपने करियर को इस कनेक्शन, इस रिलेशनशिप से ये लिंक कर रहे हैं, और मे बी इनकी जो इनकम है वो डिपेंड करती है आप लोगों के फ्यूचर पर, कुछ ऐसी सिचुएशन हो सकती है। यहाँ पर मैं ये भी देख रही हूँ कि ये पर्सन जानते हैं कि आप लोगों के कनेक्शन में या आप लोगों के रिलेशनशिप के फ्यूचर में साथ में रहने के लिए बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो शायद आप लोगों के कनेक्शन के विपरीत जा रही हैं, ऑपोजिट जा रही हैं, या ऑब्स्टिकल्स बहुत सारे हैं। स्टिल दे आर प्लानिंग कि कैसे इन, अ, चीजों से ये फाइट कर सकते हैं, ठीक है, या कैसे इन ऑब्स्टिकल्स को ये हटा सकते हैं। With the Novice of Swords and Initiate of Swords, यहाँ पर सबसे पहला मैसेज मुझे आ रहा है कि ये पर्सन कोई एक पर्टिकुलर बात है जो इनके दिमाग में घूम रही है, जो ये आपसे बोलना चाहते हैं। समथिंग इज गोइंग ऑन जो ये आपसे शेयर करना चाहते हैं। यहाँ पर मुझे एक मैसेज क्लियरली ये भी दिखाई दे रहा है कि शायद ये पर्सन आपके साथ घर बसाने के बारे में सोच रहे हैं या may be marriage, marriage related कुछ थॉट जो है वो इनके मन में है। सम ऑफर और something is going to be offered to you, इनकी तरफ से आपको कुछ ऑफर मिलने वाला है आप लोगों के फ्यूचर के लिए। एंड आप लोगों की एक साथ, एक साथ जुड़े रहने पर जैसे ग्रोथ हो, कुछ इस तरीके का थॉट जो है वो इनके मन में है। Okay, one more indication that I can see here with the Novice of Swords and Initiate of Swords card that there is something hidden also. This is something positive, ये कुछ अच्छा है इनके दिमाग में है, कुछ प्लानिंग से रिलेटेड है और ये कुछ फ्यूचर से रिलेटेड है। ओके, समथिंग गुड, your this can also be some sort of surprise. आने वाले टाइम में आप लोगों, आप लोगों को इस इंसान की तरफ से कुछ सरप्राइज भी मिल सकता है। ओके, फिलहाल जो, अ, ओवरऑल एनर्जी है, इनके इमोशंस जो है आपके टुवर्ड्स द हैंगमैन, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके इमोशंस हर दिन आपके लिए बढ़ते जा रहे हैं या ये और गहरा और डीप कनेक्शन आपके साथ में with each passing day feel कर पा रहे हैं। मैं यहाँ पर ये चीज भी देख रही हूँ कि इनके मन में अगर आपके रिलेशनशिप को लेकर के, आपको लेकर के कुछ मेन, कुछ मेजर ब्लॉकेजेस थे, कुछ बड़े ब्लॉकेजेस थे, तो वो ब्लॉकेजेस भी धीरे धीरे इनके माइंड से हट रहे हैं। एंड वेरी सून ये पर्सन कुछ एक्शन भी ले सकते हैं, आने वाले टाइम में कुछ एक्शन ले सकते हैं। मे बी ये कुछ ऐसा हो सकता है जिसका इंतजार आप कर रहे हो अपने पार्टनर की तरफ से, अपने स्पेसिफिक पर्सन की तरफ से। सो आने वाले टाइम में मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन कुछ एक्शन लेने वाले हैं, क्योंकि इस समय पर कुछ प्लानिंग इनके माइंड में चल रही है। एक सरप्राइज का एलिमेंट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है एंड दूर से मुझे कोई पर्सन आता हुआ भी दिखाई दे रहा है। सो मे बी अगर ये पर्सन आपके साथ लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में है तो ये आपसे मिलने आ सकते हैं, और मे बी अगर आप लोग सेपरेशन में हो और स्पेशली सेपरेशन को अगर काफी ज्यादा टाइम भी हो गया है, then also I feel that this person might come back to you. ये आपके पास वापस आ सकते हैं, वापस से यू नो रिलेशनशिप स्टार्ट करने के बारे में सोच सकते हैं या आपका कनेक्शन जो है उसको वापस से डेवलप करने के बारे में सोच सकते हैं। Okay, so very soon this person is going to take some action towards you. आपको इनकी तरफ से कुछ सरप्राइज मिलने वाला है बिकॉज इनको और ज्यादा क्लैरिटी मिलती जा रही है अपने इमोशंस के बारे में, whatever emotions they have towards you with each passing day. Okay, yes, so guys आज की रीडिंग के लिए इतना ही। आई रियली होप कि इस रीडिंग के जरिए आप लोगों की कुछ हेल्प हुई हो। अगर ऐसा हुआ है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा एज एनर्जी एक्सचेंज, और अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए tarot by TJ. I will see you guys next time. Till then नमस्ते एंड टेक केयर।